गोशी की गोश्टना की और जो ये जीत का संदेश है गोशी विधान सबागी जीत के गोश्टना ने नया रास्ता राजनीत में दिखाया है और सबसे बड़ा संदेश से ही है कि अगर कारकरता नेता अपना चुनास समझ करके और इसी तरीके से आंदोलन कारी बन करके सरकार के खिलाप खड़े हो जाएंगे तो लोगतंत भी बचेगा संबिधान भी बचेगा और देश को नया रास्ता मिलेगा मुझे उमीद है कि जिस तरीके से घोसी विधान सबा की जनता ने मददान किया है और देश को संदेश दिया है आने वाले समय में ऐसे ही परड़ाम होंगे जब किसान बुनकर भाई और पीडिये मिलकर के सहयोग करेगा मदद करेगा तो परड़ाम लोग सबाके 2024 के भी नए होंगे मैं सुदाकर सिंग जी को और उनके पूरे साथियों को जो आज इस हाल में बैठे हैं मैं उनका धन्यवाद देता हूँ आभार भी पिकड़ करता हूँ और इस जीत के लिए बहुत-बहुत मुबारक बाद उनको मैं देता हूँ सरकार जितना दवाब बनाना चाहती थी रेड कार दे कर थी या खास करके जो हमारे मुस्लिम भाई मत दाता जा रहते हैं उनके उपर दवाब बनाने का काम किया अधिकारियों के माद्यम से जो कुछ कर सकते थे वो किया लेकिन उसके वाव्यूद भी घोसी की जनता सुदाकर सिंग्जी के साथ खड़ी दिखाए दी साइकिल चनौचिन पर एक एक बोर्ट डाल करके उन्होंने एतिहास एक पड़ाम दिखा लोग केवल चेहरे से नहीं पहचाने जाते हैं अपनी जुबान से भी पहचाने जाते हैं और बीजेपी के कोई ये पहले निता नहीं है बीजेपी के अगर आप पुराना आर्काइज से चीज़न निकालोंके तो बहुत सारे ऐसे निता निकलेंगे मिलेंगे जिनकी इससे भी खराब भाशा है ऐसे नेता ऐसे सांसत को जिसने नए लोकस्वा में इस तरह की बात कही हो उसे आजीवन ताउंब पाबंदी लग जानी चीए चुना लड़ने कि तो देखिए बनारास आये क्यूटो तो नहीं आये ना वही बादा तो इस बात का धना के क्यूटो होगा लेकिन उत्तपदेश की सरकार ने क्यूटो ही नहीं बनने दिया यह उनकी बात है इंडिया इंडिया की सीटों को लेकर समाजवाधी पार्टी का स्टेन क्या है समाजवादी पार्टी का स्टेंड प्लियर है, लोगतंत बचाना है, संभिधान बचाना है, बाबा साव भीवरा बेटकर जी के रास्ते पर, डाक्टर राम रोलोया जी के रास्ते पर और नेदा जी के संगर्ष से रास्ते पर चल करके देश को बचाना है, लोगतंत को बचा सब्सक्राइब एक देश एक चुनाओ को लेकर आज बैठाक हो रही है एक देश एक चुनाओ आप और हम यहीं उत्तपदेश में काम करते हैं अगर उत्तपदेश में बिधान जबा का भी चुना हो जाए एक साल बाद या छे मेने बाद तो हम समाजवादियों से और उत्तपदेश की जनता से ज़्यादा खुश्पोन होगा अजग जे सवाल इसलिए हो रहा है कि कॉंग्रेस भी सीटे मांग रही है तो मांगना तो अच्छी बात है तो हम और आप तया थोड़ी करेंगे हमें और कौंगे या जो भी दल हैं उनको मिलकर के तया करना है जब मैंने आप से कहा कि समाजवादी पार्टी के और समाजवादी लोग का इत्याद उठा लीजिए समाजवादी उने लोगों को जोड़ने का काम किया है और बढ़ चड़ करके भी अगर साथ लाने के लिए कुछ हमें तयाग भी करना पड़ा होगा तो तयाग भी किया है लेकिन इस बार लड़ाई बड़ी है 2024 की लोगतंत और समिधान बचाने की लड़ाई है इसलिए हमारी पार्टी सबको साथ लेने के लिए तयार है समाजादी पार्टी अपने संगठन के साथ बाचीत कर रही है संगठन की लोग लगाता सुझाब दे रहे हैं जहां पार्टी का संगठन है और पार्टी जो गड़बंदन बना है बड़ा देश का बाचीत करकर गई आगे बढ़ेंगे किसमोर्या का कहना है कि एक घोसी जीत कर बहुत खुलने की ज़रूरत नहीं है 2024 में पता चल जाएगा समझादी पार्टी को यह कौन है बाई कि एक लोहा लोहे को काटता है बीजेपी के रण्डी जान लो समझ लो क्या है इसलिए बीजेपी पे सोचिए उसी के बारे में तै करिए यहां पर हार हुई है मुख्यमंती जी की आप गलत फिंग मत रहिएगा आप एड़ के हसाब से सवाल मत पूछिए एड़ जाता हो जाएगा तो उसी साह कर सवाल पूछेंगे आपसे यह हार हुई है मुख्यमंती और सरकार की इसलिए उनको सरकार को स्विकार करना चाहिए कि हार रूपी हुई है सरद मैं AAT میں संजे गान्दी ऐस्पिताल का लाइसंस रद कर दीया गया वरूंगादी उपमुँ मतरी को पत्र लितारी जो ऐस्पिताल जलबी रह हूं इंधा आप लोहिया में चले जाएए क्या इलाज मिल ला है पीज़ाई में कल मैं होकर क्या है हूँ क्या दुर्दशा है सोची आप आज गरीब को इलाज नहीं मिल पा रहा है और ये सरकार बताए कि दस साल में गरीब के लिए अगर कोई जिलाज स्पताल बनाया हो तो बताए जो समाजबादियों ने अमूलेंस भी चलाई थी उसको भी परवाद कर दिया नो अगर एक भी जिलाज स्पताल बनाया हो जहां पर गरीब का इलाज हो रहा हो तो हमें सरकार बताए कि इस जिले में उन्होंने एक जिलाज स्पताल बनाया है जहाँ पर गरीब को इलाज हो रहा है और दरभाग के तो ऐसा है कि बताइए डेंगू के मरीज नहीं बचा पा रहे हैं यह सरकार ममूली बुखार उससे जो पीड़ित गरीब है उसको इलाज नहीं दिला पा रहे हैं कासगंज एटा की खबर मेंने पड़ी और सुन्ने में आया है तीस से जादे लोग केवर डेंगू से जान चली गई यह जो लोग वन ट्रिलियन डॉलर फाइव ट्रिलियन डॉलर एकोनमी की बात करना हैं जी ट्वंटी के लोगों को बुला रहे हैं तो वो क्या है कि हम जाद दे दिया उसी के वैसे बर्वाइश टीटियम आप सदन की कारवाई निकालिये तुर्भाग है देश का जब दुनिया के देशों को देखते हैं दुनिया के देश कहां पहुंच गए हैं वहां की सड़के इलाज अस्पताल या सिक्षा या क्या इस्तर है कोई विदे इतना पैसा खर्च हुआ होगा और फ्रांस के अगर कोई टुरिस्ट आए और उसका पती अपनी पत्नी के बीमार होने पर एंबूलेंस के लिए मांग करें और आप जी टुन्टी कर रहे हैं आप आप दुनिया के दूसरे देशों को दिखाना चाहते हैं कि हम इतना तागत वर देश बन गए और एक मामुली एंबूलेंस नहीं दे पारें आप टुरिस्ट के लाज के लिए इस से ज्यादा खराब बात क्या हो सकती है इससे खराब संदेश क्या ज़सकता है केवल ख़वर भारत में नहीं शबी होगी है फ्रांस में भी शबी होगी के एक टुरिस् अबूलेंस बूलाते रहें एमूलेंस नहीं पहुची और उसके जान चलीगी सोचिया गड़्ाओं का वियान चला है आर्सस की बैठक चल लाइए भाजपा के साथ वो इसलिए गड़्ा है उसी बैठक चली जाए जाए अब उस पतकार सवाली एक ही लाइन में दो सवाल प तो होई तो समनो संदेज क्या है कि वो बैठक भी गड्टे में समाजादी पार्टी साफ है पिश्णों को और मुस्लिम अलसंकिक उन समाज के लों के भागेदारी हो और जो सुजाब निता जी ने दिया समाजादी पार्टी का पक्षरा के पार्टी बेस्ट भी होना ची र